हेलो स्टुडेंस वेलकाम टो माई यूटूब चैनल बच्चावाला मैट्स आज हम करेंगे क्लास 10 हुमेन आई के पार्ट 2 दिफेक्ट ओफ हुमेन आई सो लेट सब्सस्ताइट अब यहाँ पर हम हम्हीन आई के इसंच इस पर नहीं पर आउसे पार्ट दिफेक्ट आएं गेगत तो सफ़ाल बूलते इस इसलिए बोला जाता है क्योंकि तो इसको ब्लडी या तो नहीं दिखते है और पास का अबजेक्ट उसको दिखते है उसको हम लोग क्या बोलता है तो आप तुम देख सकते हो कि हम देखते कैसे देखो हम अगर कोई चीज अबजेक्ट देखता है तो यहां पर एक जाता है तो अच्छा से इमेज नहीं होता है और यह पास में ही जाके मिट हो जाता है यहां पर फ़म नहीं होता है यहां के छत पहले वह मिट कर जाता है तो इमेज हो अच्छा योई को दूर और पास वाला दिखते है तो इसको करEC करते हैं देखो तो चोनेक करने कई है है कि हम लोग यहां पे concave lens लागा दे़ुन को क्या बोले जाते हैं हम लोगों को diverging lens बोले जाते हैं एक rare flight को diverge कर ज़ते है जाकि वो रेव फ्लाइट पास जो फॉर्म और था पहले यहां पी फॉर्म और था वो डाइबर्ज हो के फुल्ली रेटिना पे फॉर्म और यह करेक्ट कर दे ठीक है होप यह समझे में है तुम लोगों कि मैंपे का मतलब है कि पास का अच्छा से दिखे दूर का नहीं दिख ऐसे की पास के ऊड़्म और इसमें इसमें गोल्ता हो रही है था इसको पॉयक्टि आप्जेट को का निफ्ट का शॉर्म और पो डिखने में बुछका ना बट हो रहा हूना हिनि तो देखो इसको डाइग्रमेटर में क्या होता है वहाँ पर क्या हो रहा था कि कोई भी ऑब्जेक्स जब रिए फ्लाइट जा रहा था तो यह इमेज जो इंट्रसेक्टिगम लेंज रेटिना से पहले ही हो जा रहा था लिगा यहां पर यह रेटिना के पीछे दूर चला जा परिंटरसेक्टर में रहेक्षा करेंग्टर वो सिसको करेक्टर करंद हम नहीं कि यॉइटा लगा के तो कंवेख लागा की एंट्रसेक्टर थो और यह करेक्टर करते हैंrich पर तुम दिखाए कि मायवपिय का मतलब क्या होता है, मैयवपिय का मतलब उनको बोलता है नियर साइटिटनेस यानि की पास का अच्छा से दिखना दूर का बलरी दिखना ठीक है, कैसे होता है यह आईबॉल तू लॉंग हो जाना और इसको क्रेक करते हैं, कैसे करते हैं, कनक नेक्स लेंस पहन के, ठीक है, तो चलो नेक्स देखते हैं, काटरेक्ट, तो काटरेक्ट मेंली होता है तुम्हारा एजिंग के वेसे, ज्यादा ओल्डेज पीपल को होता है, यानि के बुड़ा लोगों को ज्यादा होता है, काटरेक्ट is a clouding of eye lens that prevent formation of clear and sharp image, a cataract form when old cell after they die, stick in the capsule, ठीक है, wherein time a clouding over lens happened, because of this clouding blurred image are formed, तो किसको correct कैसे करते हैं, correct can be done by surgery, ठीक है, तो cataract क्या होता है, mainly old age home में तुम दोग देखा होगा, कि मोतियाबीन होता है, जिसमें क्या होता है, कि eye के ऊपर एक white layered form हो जाता है, old age में maximum होता है, तो old age में इसको कैसे ठीक कर जाता है, इसको lens से ठीक ही नहीं कर जा सकता है, इसको हम surgery के थूरू correct कर सकत ठीक है, ठीक है, फिर चलो next, last, pressed biopia होता है, ठीक है, pressed biopia देखो, pressed biopia is natural defect that occurs with the age, pressed biopia, जिसमें क्या होता है, कि यह mixture of hypometric and myopia है, कि इसमें past का भी नहीं दिखता है, दूर का भी दिखने प्रॉब्लम होता है, तो इसको हम लोग, इसका old age, mainly main region है कैसे होने का, और इसको correct करते है by wearing bifocal lens, जो दोनों से बना होता है, रुखो हम बता रहे है यहाँ पर, correction of myopia can be happened by wearing bifocal lens, जा glasses, और इसको क्या बोले जाते है, progressive additional lens भी बोलते जाते है, wherein the upper portion of the lens contains concave lens and lower portion क्या होता है, convex lens, ठीक हो, hope you have understood, if you have any doubt, then you can revert back to me, thank you.